हलो दोस्तों टोनेट टोटके में आप सब का स्वागत हैं जैसे कि आप सब बोलते हैं कि अगर मेरा कोई सत्रू है या दुस्मन है उसके उपर मैं वसीकरण कैसे करूँ तो दोस्तों यह इजी है अगर कोई सत्रू आपका बहुत बड़ा दुस्मन है और आपको सही तरिके से रहने नहीं देता है या आपको बहुत परशान करता है तो भी आप उस पर बिजय पा सकते हैं तो दोस्तों मैं इतना ही बोलना चाहूंगा कि जो भी सत्रू हो आपको अ मित्र बना सकते हैं वसी करण के तोटके के द्वारा पर आपको करना क्या है आप नोट करें जो इंसान आपको परशान कर रहा है जो बेक्ती आपको परशान कर रहा है आप लाल चंदन ले ले भोजपत्र ले ले और आमावस की रात हो आमावस की रात में यह आपको करना है लाल चंदन और भोश पत्र आप ले लें और शहत तो आप जानते ही हैं जिसे गाओं में मद बोलते हैं सहरों में शहत बोलते हैं तो लाल चंदन से आप भोश पत्र पर उस बेक्ति का नाम लिखती जिए एक बॉटल में सहत भर दिजिए एक छोटा बॉटल हो उसमें सहत भर कर रखतें अमावश की रात में आप भोशपत्र को शहद में डुबा कर रख दें और वो बारे घंटे के बाद असर करेगा और वो बेक्ती जो आपको गालियां दे रहा था जगड़े के लिए आता था कंटीन्यू वो बेक्ती आपके समझ आएगा तो सही पर आपसे गलत ब् करेगा और वो प्यार एक दोस्ती में बदल जाएगा तो दोस्तों यहां पर दुस्मनी खतम करने की बात है ऐसा नहीं कि हम उसे अपने वस्त में कर लिए आप जो मैं बोलूँगा वही करेगा ऐसा कत्ता ही नहीं होगा वो शिरी दुस्मनी को प्यार में बदल देगा यह आपके लिए टुटका है आप इसे आजमाएं और संतुच्ट रहें तो दोस्तों अगर इस वीडियो को देखकर आपको अच्छा लगा हो तो प्लेज लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़